Okay, hello students, good evening. कैसे हैं आप सब लोग? तो देखो बच्चों, हमने बात करी थी, मैंने अपने इंट्रोडक्टरी वीडियो में बोला था आप लोगों से कि हम इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स ऑफ ecology की एक सीरीज कर रहे हैं। उसमें कुछ हम ऑफलाइन वीडियोस लाएंगे, कुछ रिकॉर्डेड वीडियोस होंगे और कुछ हम लाइव इंटरेक्शंस करेंगे, ताकि मैं आप लोगों को, आप मुझको, हम बहुत अच्छे से एक दूसरे से इंटरेक्ट कर सकें। तो स्टूडेंट्स, उसी लिए हम आज जो टॉपिक शुरू करने वाले हैं वो टॉपिक है Population Interaction। बच्चा, Population Interaction जो है ना, वो क्लास ट्वेल्थ में ecology के चैप्टर थर्टीन का टॉपिक है और पर्सनली मेरा फेवरेट टॉपिक हुआ करता था। जब मैं खुद नीट की प्रिपरेशन कर रही थी ना, तब मुझे पूरे ecology में सिर्फ एक टॉपिक इंटरेस्टिंग लगता था और वो Population Interaction था। इस टॉपिक में इतनी कहानियां हैं, इतने आपको एग्जाम्पल्स देखने को मिलेंगे कि आपको लगेगा कि यार नेचर कितना अमेजिंग है, वो कितनी सारी चीजें करता है जो हमें पता भी नहीं होती, और अगर हमें पता होती है तो हम उसको ध्यान ही नहीं देते। तो चलो हम इस टॉपिक को शुरू करते हैं। टॉपिक का नाम क्या है? Population Interaction। Population Interaction, अब मुझे बताओ नाम का क्या मतलब होगा? पॉपुलेशन यानी कि group of species, group of organisms जो कि किसी एक स्पीशी के हों, तो अलग-अलग पॉपुलेशन के बीच में इंटरैक्शन हो रहा है। अच्छा, मुझे सोच के बताओ कि क्या Population Interaction एक इंपॉर्टेंट चीज है कि नहीं है? तुम बोलोगे यार क्यों जरूरी है, मैं एज इंडिविजुअल भी तो सरवाइव कर ही रहा हूं ना, तो मुझे क्या जरूरत है कि मैं किसी और ऑर्गेनिज्म से इंटरैक्ट करूं? लेकिन Population Interaction हमें दिखता नहीं है, समझ नहीं आता, फिर भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि आपको पूरे अर्थ पे ऐसा कोई हैबिटेट, ऐसी कोई जगह ही नहीं मिलेगी जहां पे सिर्फ एक स्पीशी हो। मतलब कि ये एक हमारे अर्थ का कोई कोना है और आप कह रहे हो कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ह्यूमंस रहते हैं। क्या ऐसी कोई जगह पॉसिबल है? नहीं, बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। या ह्यूमंस छोड़ो, कोई और ऑर्गेनिज्म रहता हो पर सिर्फ एक ऑर्गेनिज्म, क्या ऐसा पॉसिबल है? इम्पॉसिबल है ये चीज, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो अर्थ पे ऐसा कोई नेचुरल हैबिटेट नहीं है जहां पर सिर्फ एक सिंगल स्पीशी प्रेजेंट हो। यहां पर मल्टीपल स्पीशीज प्रेजेंट होंगी ही होंगी। क्योंकि इमेजिन करो ना, अगर कोई ऑर्गेनिज्म वहां पे अकेले रह रहा है तो भी कम से कम उसे कोई और ऑर्गेनिज्म तो चाहिए होगा जिसको वो खा सके। खाना तो जरूरी है, हम कंज्यूमर्स हैं, हमें कोई ना कोई प्लांट, कोई ना कोई एनिमल चाहिए होगा ताकि हम उसको कंज्यूम कर सकें।
तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमको मिनिमल रिक्वायरमेंट किसी एक स्पीशी की है जिसको हम खा सकें। तो फिर अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन। अब वो क्वेश्चन क्या कहेगा? वो क्वेश्चन ये कहेगा कि यार फिर तो मतलब प्लांट्स को इंटरेक्शन की जरूरत ही नहीं है। क्यों? क्योंकि प्लांट्स तो अपना खाना खुद बना सकते हैं। तो क्या प्लांट्स को इंटरेक्शन की जरूरत नहीं है और Population Interaction सिर्फ कंज्यूमर्स पे ही अप्लाई करता है, उन्हीं पे एप्लीकेबल है? ऐसा भी नहीं है। इमेजिन करो, प्लांट है, अपना खाना खुद बना रहा है, लेकिन उसको सॉइल से न्यूट्रिएंट्स चाहिए होंगे, तो वो क्या करेगा? सॉइल से न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करेगा। अब हमको पता है कि जो भी ऑर्गेनिज्म है वो सॉइल से अगर, मतलब प्लांट को अगर सॉइल से कोई भी न्यूट्रिएंट लेना होगा तो उसे किसकी जरूरत पड़ेगी? उसको जरूरत पड़ेगी सॉइल माइक्रोब्स की। भैया सॉइल माइक्रोब्स तो चाहिए होंगे ना, हमें पता है प्लांट नाइट्रोजन नहीं ले सकता, प्लांट को नाइट्रोजन के लिए जरूरत किसकी पड़ेगी? माइक्रोब्स की जरूरत पड़ेगी। ठीक है, एक रिक्वायरमेंट आई। अब दूसरी चीज सोचो, सॉइल में न्यूट्रिएंट्स कहां से आएंगे? अगर प्लांट न्यूट्रिएंट्स लेता रहेगा लेता रहेगा तो सॉइल में न्यूट्रिएंट्स खत्म हो जाएंगे। फिर तो उसके लिए हमारे पास में डीकम्पोजर्स प्रेजेंट हैं। डीकम्पोजर्स क्या करते हैं? डीकम्पोजर्स हमारे न्यूट्रिएंट साइक्लिंग करते हैं। ऑर्गेनिज्म मरा, न्यूट्रिएंट सॉइल में डाल दिए, प्लांट ने ले लिए। तो प्लांट को भी किसी ना किसी डिकम्पोजर की जरूरत पड़ेगी। अब तीसरी चीज, ठीक है चलो खाना बनाने में उसको जरूरत पड़ गई, अब और क्या होगा? अब उसको जरूरत पड़ेगी पॉलिनेटर्स की। प्लांट को रिप्रोड्यूस करना है, रिप्रोड्यूस करने के लिए उसको चाहिए पॉलिनेटर्स। पॉलिनेटर्स कौन होते हैं? कोई एनिमल होगा, कोई बी होगी, इंसेक्ट होगा, कुछ भी होगा, बर्ड होगी, कहीं कहीं तो लिजर्ड्स और बैट्स भी हैं। तो बेसिकली हमें क्या पता चला कि प्लांट को भी मल्टीपल इंटरेक्शंस की ज़रूरत है। उसको सॉइल माइक्रोब्स चाहिए, उसको डीकम्पोजर्स चाहिए, उसको पॉलिनेटर्स चाहिए। तो क्या कंक्लूजन पे पहुंचे हम कि कोई भी ऑर्गेनिज्म आइसोलेशन में नहीं रह सकता, उसको दूसरी स्पीशीज से इंटरैक्ट करना ही पड़ेगा। और जब बहुत सारी पॉपुलेशंस एक दूसरे से इंटरैक्ट करती हैं तो हम उसको कहते हैं बायोलॉजिकल कम्युनिटी। हम्म, ये लो, अगर कोई मिनिमल कंडीशन है जहां पर आपको दिख भी नहीं रहा कि कोई इंटरेक्शन हो रहा है, तो भी वहां पर मल्टीपल इंटरैक्शंस हो ही रहे होंगे। अब एक दूसरी टर्म, हमने पॉपुलेशन इंटरैक्शन समझ लिया, उसके टर्म का मतलब समझ लिया, क्यों होता है ये समझ लिया। एक टर्म और है जो कि एनसीईआरटी में गिवन है, विच इज इंटरस्पेसिफिक इंटरैक्शन। ये क्या है? इंटरस्पेसिफिक, इंटर मतलब बीच में, स्पेसिफिक मतलब स्पीशीज, स्पीशीज के बीच में जो इंटरैक्शन हो रहा है उसको हमने बोल दिया इंटरस्पेसिफिक इंटरैक्शंस। तो interaction of population of two different species, इसको हमने इंटरैक्शंस बोला है। क्या बोला? Interspecific interactions. Okay, next चीज, हमारे एनसीईआरटी में ना कई सारे टाइप के इंटरैक्शंस दे रखे हैं। देखो मैं इसको एक बहुत सिंपल से तरीके से समझाती हूँ, एक बहुत अच्छे एग्जाम्पल से समझाती हूँ। अगर आप ये सोचिए कि आप अपने क्लासरूम की बात करो, हमें पूरे पॉपुलेशन की बात ही नहीं करनी, हम तो हमारे क्लासरूम की बात करेंगे। हम स्कूल जाते हैं, कोचिंग जा रहे हैं, क्लास में जा रहे हैं, तो हमारे कुछ दोस्त होंगे, राइट? उन दोस्तों के साथ क्या होगा? उन दोस्तों के साथ हम रोज जा रहे हैं, बैठ रहे हैं, फन कर रहे हैं, मजे मार रहे हैं, पढ़ाई भी कर रहे हैं साथ में। अगर साथ में आना है कि हाँ आज साथ में आएंगे, छुट्टी मारनी है, साथ में छुट्टी मार ली, राइट? उसके अलावा और क्या क्या होता है कि तुम नहीं आए तो उसने तुम्हारी हेल्प करी, वो नहीं आया तुमने उसकी हेल्प करी। तो तुम्हारे दोस्तों से क्या होता है? तुम्हारे दोस्तों के साथ तुमको बेनिफिट मिलता है, राइट? बेनिफिशियल इंटरैक्शन है, जिसमें क्या हो रहा है, जिसमें तुम और तुम्हारे दोस्तों के बीच में बेनिफिट्स हो रहा है, तुम दोनों एक दूसरे के लिए बेनिफिशियल हो। तो ऐसे इंटरैक्शंस सपोज जो कि मेरे लिए बेनिफिशियल है, उनको मैंने पॉजिटिव से शो कर दिया, ठीक है। अच्छा स्टूडेंट्स मुझे बताइए, आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है? मैं ढंग से दिखाई दे रही हूँ? ओके okay, किसी ने मुझसे क्वेश्चन पूछा है कि क्या आप फुल सिलेबस करवाओगे? बच्चा मैं बिल्कुल कोशिश करूंगी कि मैं आप लोगों के साथ फुल सिलेबस करवाऊं। और यस बिल्कुल आई विल ट्राई कि पहले तो हम इकोलॉजी की सीरीज अभी कर ही रहे हैं, इकोलॉजी की सीरीज खत्म होते ही फिर हम कुछ और सीरीज भी बिल्कुल कोशिश करेंगे। थैंक यू स्टूडेंट्स। अच्छा आप लोगों को अगर मैं दिख रही हूँ तो प्लीज, और आवाज एकदम सही आ रही है तो थम्स अप भेजिए please. Good evening, good evening students. Okay Namika, आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया, हम बिल्कुल कोशिश करेंगे आपका फुल सिलेबस करवाने की, आप टेंशन मत लीजिए।
चलिए आगे बढ़े। ओके, तो मैं कहाँ थी? मैं थी बेनिफिशियल इंटरेक्शन पे। आप सोचो, क्लास में एक ग्रुप ऐसा जरूर होता है जिससे हमारी नहीं बनती, जिससे हम चिढ़ते हैं, वो हमसे चिढ़ते हैं, हम उनसे चिढ़ते हैं, एकदम गुस्से में रहते हैं, या हम कोशिश करते हैं उसको नीचा दिखाने की, वो कोशिश करेगा हम भी नीचे दिखाने की, लड़ाई झगड़ा हो सकता है, मारपीट हो सकती है। तो ऐसे इंटरेक्शंस भी होते हैं जिसमें दोनों का नुकसान हो रहा है। क्योंकि सोचो ना, तुम गए उससे लड़ने, ठीक है, तुमने लड़ाई करी, मारपीट करी, तुम उसको हरा भी दिए, पर अगर तुमने उसे मारा तो खुद को भी चोट लगी होगी, लगी होगी ना। तो ऐसे इंटरेक्शंस जिसमें नुकसान हो, जो कि एक दूसरे के लिए हानिकारक हो, डेट्रीमेंटल इंटरेक्शंस हो हैं। डेट्रीमेंटल मतलब हानिकारक, उन इंटरेक्शंस को हम नेगेटिव इंटरेक्शंस कहते हैं। क्लियर? इतना समझ में आया बेनिफिशियल इंटरेक्शंस और डेट्रीमेंटल इंटरेक्शन। अब एक तीसरे टाइप का इंटरेक्शन भी होता है, वो क्या है? क्लास का एक ग्रुप होता है या एक आधी दो बच्चे होते हैं जिनसे आपको फर्क नहीं पड़ता, आपको पता है वो आपके क्लास के स्टूडेंट्स हैं, आपको पता है वो आपके क्लास में पढ़ते हैं, पर आपकी कभी उनसे बातचीत नहीं हुई, आपकी उनसे दोस्ती नहीं हुई, लड़ाई भी नहीं हुई है, बात नहीं होती, गुस्सा भी नहीं है, लड़ाई झगड़ा भी नहीं है। तो ऐसे इंटरेक्शंस जिसमें हमें कोई मतलब नहीं है सामने वाले पर्सन से, उसको हम कहते हैं न्यूट्रल इंटरेक्शंस, और इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे जीरो से। तो हमने कौन से देखे? हमने तीन इंटरेक्शंस देखे, बेनिफिशियल नंबर वन जिसमें दोनों का फायदा हो रहा है, दूसरे हैं डेट्रीमेंटल जिसमें नुकसान हो रहा है, और तीसरे हैं न्यूट्रल, ना फायदा हो रहा है ना नुकसान हो रहा है। ओके, ठीक है। तो अब हम आते हैं कौन से टाइप के इंटरेक्शंस हमको नेचर में देखने को मिलते हैं। स्टूडेंट्स, नेचर में हमको सेवन टाइप के इंटरेक्शंस देखने को मिलते हैं। हाँ, एनसीईआरटी में सिक्स दे रखे हैं, हम एक और पढ़ेंगे, उसका नाम है प्रोटो कोऑपरेशन। प्रोटो कोऑपरेशन भी कभी-कभी आ जाता है, इसीलिए हम उसको भी पढ़ेंगे, उसको भी कवर करेंगे। Okay, number one interaction mutualism. Mutualism में क्या होता है? ये वो वाला इंटरेक्शन है, दोस्ती वाला, जिसमें क्या हो रहा है, दोनों को फायदे हो रहे हैं। तो यहाँ पर दोनों स्पीशीज को फायदे हो रहे हैं, इसी को हम म्यूचुअलिज्म, सिम्बायोसिस या सिम्बायोटिक रिलेशनशिप भी कहते हैं। दूसरा इंटरेक्शन कंपटीशन, लड़ाई झगड़ा, गुत्थम गुत्थी हो रही है, मारपीट हो रही है। इसमें क्या हो रहा है, दोनों को नुकसान हो रहा है, नेगेटिव इंटरेक्शन है ये। अब एक और टाइप का इंटरेक्शन सुनो, जिसमें क्या हो रहा है कि क्लास का कोई एक ऐसा बच्चा जो आपका फायदा उठा रहा है, वो आपसे असाइनमेंट्स लिखवाने में हेल्प कर रहा है, उसको कुछ डाउट आता है तो वो आपसे समझने आ जा समझने आ जाता है, पर उस वो तो आपका खूब फायदा उठा रहा है, पर आपको उससे ना फायदा हो रहा है ना नुकसान हो रहा है। या हो भी सकता है कि आपको उससे नुकसान हो रहा हो। जैसे वो तो आ गया आपसे क्वेश्चन सॉल्व करवाने कि यार मेरी हेल्प कर दे यार, क्वेश्चन करवा दे, लेकिन जब आप गए कि यार मेरी हेल्प कर दे थोड़ा सा, तो उसने मना कर दिया। तो यहाँ पे क्या हुआ, जब उसको जरूरत थी उस, आपने उसकी हेल्प करी पर वो आपकी हेल्प करने नहीं आया। तो ऐसे इंटरेक्शंस भी होते हैं जिसमें एक को तो फायदा हो और दूसरे को नुकसान हो। ऐसे दो टाइप के इंटरेक्शंस होते हैं। एक पढ़ेंगे अपन प्रीडेशन, जिसमें एक स्पीशी को फायदा होता है दूसरी स्पीशी को नुकसान, और सिमिलर दूसरे टाइप का इंटरेक्शन है parasitism. Okay, commensalism and amensalism, ये भी दो टाइप के इंटरेक्शंस हैं। इन इंटरेक्शंस में क्या होता है, कॉमेंसलिज्म, एक स्पीशी को फायदा हो रहा है और दूसरी स्पीशी न्यूट्रल है, उसको कुछ फर्क नहीं पड़ रहा, वो हो गया हमारा कॉमेंसलिज्म। और कॉमेंसलिज्म का उल्टा होता है एमेंसलिज्म। एमेंसलिज्म में क्या हो रहा है, एक को नुकसान हो रहा है, एक न्यूट्रल है। हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़े अभी तक, कहां गया ये पढ़ा था हमने, पढ़े अभी तक ये इंटरेक्शंस। इनके अलावा बच्चा एक और इंटरेक्शन है प्रोटो कोऑपरेशन। प्रोटो कोऑपरेशन में क्या होता है, दोनों स्पीशीज को फायदा हो रहा है। तो अब आप मुझसे पूछोगे कि मैम अगर दोनों स्पीशीज को फायदा हो रहा है तो म्यूचुअलिज्म और प्रोटो कोऑपरेशन, म्यूचुअलिज्म और प्रोटो कोऑपरेशन में अंतर क्या है? अंतर है स्टूडेंट्स, जो म्यूचुअलिज्म है ना, ये एक ऑब्लिगेटरी रिलेशनशिप है। ऑब्लिगेटरी रिलेशनशिप, ऑब्लिगेटरी रिलेशनशिप का मतलब होता है कंपलसरी रिलेशनशिप की एकदम बेस्ट फ्रेंड वाली, कि एक नहीं आया तो दूसरा भी गायब हो जाएगा, वो भी छुट्टी मार लेगा। तो ऐसे रिलेशनशिप्स जिसमें दोनों ऑर्गेनिजम्स एक दूसरे के बिना सरवाइव नहीं कर सकते, वो है म्यूचुअलिज्म, ऑब्लिगेटरी या compulsory relationship. Next is proto cooperation. Proto cooperation अपना नॉन ऑब्लिगेटरी है। हाँ, तुम दोस्त हो, बढ़िया दोस्त हो, एक दूसरे के हेल्प भी करते हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर एक स्पीशी मर गई, एक स्पीशी प्रेजेंट नहीं है तो दूसरी स्पीशी सरवाइव नहीं कर सकती। वो बिल्कुल सरवाइव कर सकती है। तो इन दोनों में डिफरेंस समझ में आया? ठीक है, अगर आपको अभी तक समझ में आया है तो देखते हैं एक बार कमेंट सेक्शन में। एस एम, हाँ डाउट है आपका, आप मैसेज करिए, मैं देखती हूँ। फार्मेसी की क्लास नामिका, ओके, कौन सा चैप्टर पढ़ेंगे बच्चा? ये हम इकोलॉजी में चैप्टर थर्टीन पढ़ रहे हैं। गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, अब हम एक एक इंटरैक्शन को डिटेल में पढ़ेंगे और सबसे पहले अपन शुरू करते हैं प्रेडेशन से।
अगर मैं आपसे बोलूं कि प्रेडेशन क्या है तो सबसे पहले अपने दिमाग में क्या आएगा? सबसे पहले अपने दिमाग में आएगा कि एक डियर्स का, हिरणों का झुंड है, वो बढ़िया अपना खाना खा रहे थे, घास चर रहे थे, पानी पी रहे थे और एकदम से शेर आ गया और फिर टाइगर आ गया और वो भागने लगे। टाइगर ने फिर एक डियर के पीछे भागा, उसे एक डियर को पकड़ा, उसको मारा और खा गया, राइट। हमारे दिमाग में सबसे पहले प्रेडेशन में यही आता है। अब क्या हुआ, टाइगर ने डियर को मार के खाया, टाइगर को खाना मिल गया, टाइगर का तो फायदा हो गया। डियर, डियर बेचारा मर गया। क्या डियर को कुछ फायदा हुआ? क्या डियर को नुकसान हुआ? यस, डियर को नुकसान हुआ। तो प्रेडेशन एक नेगेटिव इंटरैक्शन है, नेगेटिव इंटरैक्शन। अब आप बोलोगे कि टाइगर को तो फायदा हो रहा है तो नेगेटिव क्यों है, टाइगर के लिए तो ये पॉजिटिव है। लेकिन बच्चा, अगर किसी भी एक ऑर्गेनिज्म को नुकसान हो रहा है तो हम ये बोलेंगे कि वो पूरा का पूरा इंटरैक्शन एक नेगेटिव इंटरैक्शन है। क्लियर? ओके। अब मुझे एक चीज बताओ, टाइगर ने डियर को मार के खा लिया तो ये तो एक गलत चीज है, तो हमारा नेचर इवॉल्व क्यों नहीं कर रहा? ऐसा क्यों नहीं, ऐसा क्यों हो रहा है कि प्रेडेशन अभी तक चल रहा है? उसको तो एवोल्यूशन में खत्म हो जाना चाहिए था, डियर को इस तरीके से इवॉल्व करना चाहिए था, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं होता है। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन ये है कि प्रेडेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट फिनोमेना है। प्रेडेशन क्या करता है? प्रेडेशन ना एक नेचर का नेचुरल तरीका है एनर्जी को ट्रांसफर करने का। एक जगह प्लांट्स ने एनर्जी बनाई, उससे वो दूसरे ट्रॉफिक लेवल में जाएगी। हमने पढ़ा है प्रोड्यूसर्स, कंज्यूमर्स, ये सब चीज़ें हमने पढ़ी हैं। तो प्रेडेशन भी यही तरीका है। हमें क्या लगता है टाइगर ने डियर को खा लिया, प्रेडेशन हो गया, लेकिन नहीं, कोई एक रैबिट अगर वो प्लांट को खा रहा है वो भी प्रेडेशन है। एनसीईआरटी में एग्जाम्पल दे रखा है स्पैरो का। स्पैरो प्लांट के सीड को खा रही है, वो भी प्रेडेशन है। क्यों? क्योंकि बर्ड को तो, स्पैरो को तो फायदा हो गया, उसको तो खाना मिल गया, पर सीड, सीड तो पेड़ बनने वाला था, अब वो पेड़ नहीं बन सकता, तो वहां पर उसको नुकसान हुआ, एक को फायदा एक को नुकसान हुआ, प्रेडेशन। तो बेसिकली जो हमारे हर्बीवोर्स हैं, हर्बीवोर्स भी प्रेडेटर्स ही कहलाएंगे। इतना क्लियर हुआ? ओके। अब हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट रोल्स ऑफ प्रीडेटर। जो प्रेडेटर्स होते हैं ना, वो हमारे नेचर में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो अपन वन बाय वन उन सारे रोल्स को पढ़ते हैं। Number one, act as conduits for energy transfer. Conduits word का क्या मतलब होता है बच्चा? कॉन्डक्ट वर्ड का मतलब होता है पाइप।
पाइप। तो प्रेडेटर्स एक पाइप की तरह एक्ट करते हैं एनर्जी ट्रांसफर के लिए। वो कैसे करते हैं देखो, यहाँ पर पेड़ ने एनर्जी बनाई, अब पेड़ को खाया किसने? सपोज ग्रास को ग्रास हॉपर ने खा लिया, तो इसको खाया ग्रास हॉपर ने, जीएच मैंने ग्रास हॉपर के लिए लिखा है, क्लियर। अब ग्रास हॉपर को खाया सपोज किसी छोटी बर्ड ने खा लिया, कोई एक बर्ड ने खा लिया, तो एनर्जी ट्रांसफर हुई प्लांट से ग्रास हॉपर में, ग्रास हॉपर से बर्ड में, और बर्ड को खा लिया ईगल ने, तो बर्ड से एनर्जी चली गई ईगल में। अगर प्रेडेशन नहीं होता, अगर नेचर में प्रेडेशन जैसा फिनोमेना ही नहीं होता, तो ये एनर्जी ट्रांसफर कैसे हो पाता? नहीं हो पाता ना। इसीलिए जो प्रेडेटर्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, किसके लिए? एनर्जी को ट्रांसफर कराने के लिए। Okay, next important role, next important role ये है कि ये प्रे पॉपुलेशन को कंट्रोल में रखते हैं। क्या करते हैं ये? प्रे पॉपुलेशन को कंट्रोल में रखते हैं। इमेजिन करो जंगल में अगर टाइगर नहीं होगा तो क्या होगा? तो डियर्स बहुत सारे हो जाएंगे। डियर्स क्या करेंगे? पेड़ पौधों को खाने लग जाएंगे। तो जब डियर पेड़ पौधों को खाने लग जाएंगे तो क्या होगा? जंगल में नेचुरल डिफॉरेस्टेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, पेड़ खत्म होने लग जाएंगे। ऐसा होगा। तो इसीलिए अब सोचो टाइगर की पॉपुलेशन कितनी इंपॉर्टेंट है, किसके लिए? डियर की पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए। ये प्रे पॉपुलेशन को कंट्रोल करके रखते हैं। अब इसका एनसीईआरटी में एक एग्जाम्पल दे रखा है। सी स्टूडेंट्स, एनसीईआरटी एग्जाम्पल्स बहुत जरूरी हैं, इकोलॉजी के लिए पूरी एनसीईआरटी बहुत जरूरी है, तो हम एनसीईआरटी के एग्जाम्पल से समझते हैं। क्या आपको एक बहुत सुंदर सा पेड़ दिख रहा है? ये है प्रिकली पियर कैक्टस, एक कैक्टस की एक प्रजाति है। ये दिखने में बहुत सुंदर थी, तो क्या हुआ, इसको इंट्रोड्यूस करा दिया गया कहां पर? ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलियंस इसको बाहर से लेकर आ गए कि यार ये बहुत सुंदर लग रहा है, हम अपने यहाँ उगाएंगे। अब इसके साथ क्या हुआ कि ये बहुत इनॉर्मस ग्रोथ करने लग गया, मिलियंस हेक्टेयर में, एकड़ों एकड़ों में फैलने लग गया ये। तो अब प्रॉब्लम हो गई कि अब यार इसकी पॉपुलेशन को कैसे कंट्रोल करें। अच्छा, ये बढ़ क्यों रहा था? क्योंकि कोई ऐसा ऑर्गेनिज्म ही नहीं था जो उसको खा सके, जो उसको मार सके, कोई इसका प्रेडेटर हमारे पास में प्रेजेंट ही नहीं था। फिर क्या किया इन्होंने, एक कैक्टस फीडिंग मॉथ होती है जो इसकी प्रेडेटर थी, उसको उसके नेचुरल हैबिटेट से लाके ऑस्ट्रेलिया में इंट्रोड्यूस कराया गया और उसने फिर इसकी जो बढ़ती पॉपुलेशन थी उस पॉपुलेशन को कंट्रोल किया।
अच्छा मुझे बताओ, एक सिमिलर एग्जाम्पल हमने बहुत पढ़ा है, बहुत फेमस है, चलो मुझे फटाफट कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ कि ऐसा कौन सा इंटरेक्शन, ऐसा कौन सा एग्जाम्पल आपने इसी के जैसा एक एग्जाम्पल पढ़ा है जहां पर किसी को हमने इंट्रोड्यूस कराया और उसने बहुत मिलियन हेक्टेयर्स में फैल गया क्योंकि उसका कोई प्रेडेटर नहीं था। स्टूडेंट्स I am waiting, आप करिए, कमेंट करके बताइए। ओके, ये जो एग्जाम्पल है वो है terror of Bengal. Terror of Bengal हमने पढ़ा है, वाटर हाइसिंथ बहुत सुंदर था, इसीलिए इंडिया में इंट्रोड्यूस करा दिया गया बंगाल में। लेकिन क्या हुआ, वहां पर ये बहुत इनॉर्मस ग्रोथ करने लगा, तो वहां के जो नेटिव फिशेस थे, नेटिव एक्वेटिक एनिमल्स थे, वो बेचारे मर गए। तो यहाँ पर ये क्या करता है, ये प्रे पॉपुलेशन को भी कंट्रोल करके रखता है। ओके, नेक्स्ट चीज और क्या करता है ये, ये स्पीशी डाइवर्सिटी को भी मेंटेन करके रखता है। स्पीशी डाइवर्सिटी को कैसे मेंटेन करके रखता है, इमेजिन करो टाइगर है, क्या करता है, डियर को भी खाता है, जेब्रा को भी खाता है, चिंकारा को भी खाएगा, बारहसिंगा को भी खाएगा, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स को खाएगा ये। तो अगर टाइगर नहीं होगा तो क्या होगा, अगर टाइगर नहीं होगा तो डियर की, जेब्रा की, आ, किसी और ऑर्गेनिज्म की, चिंकारा की, बारहसिंगा की, इन सबकी पॉपुलेशन ग्रो करने लगेगी। अब खाना तो लिमिटेड है, तो ये क्या करेंगे, ये एक दूसरे से लड़ाइयाँ लड़ेंगे। तो क्या हुआ, स्पीशीज के बीच में कंपटीशन बहुत बढ़ गया, और जब ये बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो स्पीशी डाइवर्सिटी नहीं बचेगी, वो खत्म होने लगेगी, रिड्यूस होने लग जाएगी। इसका एक एग्जाम्पल है, ये आपको एक स्टारफिश दिख रही है, ये स्टारफिश है पिसास्टर। ये कहाँ मिलती थी, ये मिलती थी अमेरिका के पैसिफिक कोस्ट में, जहां पे रॉकी इंटरटाइडल कम्युनिटीज में मिलती थी। कहाँ, अमेरिका के पैसिफिक कोस्ट में। अब ये क्या करती है, ये वहां की बहुत इंपॉर्टेंट प्रेडेटर थी। साइंटिस्ट ने क्या किया, एक फील्ड एक्सपेरिमेंट किया, एक छोटे से एरिया में से जितनी पेसास्टर थी वो सारी पेसास्टर हटा दी, सारी पेसास्टर हटा दी। तो इन्होंने क्या देखा, विद इन वन ईयर, एक साल के अंदर अंदर में टेन से ज्यादा इनवर्टिब्रेट्स की स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो गई। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जब पिसास्टर हटा दिया, पिसास्टर क्या कर रहा था, इसकी पॉपुलेशन को कंट्रोल में रख रहा था, जितने भी इनवर्टिब्रेट्स को वो खाता था उन सबकी पॉपुलेशन को कंट्रोल में रख रहा था, लेकिन इसको हटा दिया तो अब वो पॉपुलेशन बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, उनके बीच में कंपटीशन बढ़ता जाएगा। कौन सा कंपटीशन? Inter specific competition.
और उस कारण क्या हुआ, उस कारण वो एक्सटिंक्ट हो गए। तो अब समझ में आ रहा है कि प्रेडेटर्स कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे नेचर में। प्रेडेटर्स एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल और प्ले करते हैं। Predators are prudent in nature, ये भी एक एनसीईआरटी स्टेटमेंट है। अब प्रूडेंट वर्ड का क्या मतलब है? प्रूडेंट वर्ड का मतलब होता है वो जो बहुत अक्लमंदी से काम ले रहा है, बहुत सोच समझ के काम कर रहा है, उसको हम प्रूडेंट कहते हैं। तो क्या होता है, अब इमेजिन करो जो हमारे प्रीडेटर्स हैं, अगर प्रीडेटर्स अपने प्रे को ओवर एक्सप्लॉइट करने लग जाएंगे तो क्या होगा, हमारा प्रे एक्सटिंक्ट हो जाएगा, राइट। जब प्रे एक्सटिंक्ट हो जाएगा तो प्रेडेटर को खाना नहीं मिलेगा, जब प्रेडेटर को खाना नहीं मिलेगा तो क्या होगा, प्रेडेटर भी एक्सटिंक्ट हो जाएगा। तो जो हमारे प्रे हैं, प्रेडेटर्स हैं, ये प्रेडेटर्स एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ये अपने प्रे को ओवर एक्सप्लॉइट नहीं करते हैं, ये बैलेंस मेंटेन करके रखते हैं। ओके, तो देखो हमने अभी तक क्या देखा, हमने अभी तक ये देखा है कि जो हमारे, अ, वन शॉट, अ, बिल्कुल स्टूडेंट्स वन शॉट लाने की भी हम कोशिश करेंगे। वाटर हाइसेंथ, बिल्कुल वाटर हाइसेंथ, सचिन, अंकित, वरुण, सही बोला है आपने। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। तो क्या होता है, जो हमारे प्रेडेटर्स हैं उनकी तो हमने खूब तारीफें कर ली कि ये बढ़िया काम करते हैं, वो बढ़िया काम करते हैं, इतने अक्लमंद हैं, ये सब है। प्रे भी तो ऐसा कुछ नहीं है, प्रे भी बहुत अक्लमंद है। प्रे ने क्या कर रखा है, बहुत सारे डिफेंस मैकेनिज्म्स एक्वायर कर रखे हैं जिससे वो प्रेडेटर से बच सके। और इसमें सबसे बेसिक, सबसे कॉमन, सबसे इजी तरीका है कैमोफ्लाज हो जाओ। जहां पे भी अगर आपको दिख रहा है प्रेडेटर, भैया जो भी पीछे का बैकग्राउंड है बैकग्राउंड में मिक्स हो जाओ, प्रेडेटर को आप देखोगे ही नहीं, बच गए, राइट। दूसरा, दूसरा है कि कुछ ऑर्गेनिजम्स क्या है, कुछ ऑर्गेनिजम्स ने पॉइजनस हैं, उन्होंने पॉइजन एक्वायर कर लिया बॉडी में ताकि प्रेडेटर उनको खाए ही नहीं। जैसे ये बटरफ्लाई दिख रही है, ये बटरफ्लाई हमने बहुत बार देखी है, बहुत नेचुरली दिख जाती है। ये है मोनार्क बटरफ्लाई। मोनार्क बटरफ्लाई ना बहुत गंदी होती है टेस्ट में, तो इसका प्रेडेटर है बर्ड। बर्ड्स खाती हैं बटरफ्लाई को। अब ये गंदी है टेस्ट में तो क्या बर्ड खाएगी इसको? क्यों खाएंगी भाई, टिंडे थोड़ी खाएंगे हम तो, तंदूरी चिकन खाएंगे। तो क्या होता है कि ये बहुत गंदी होती है टेस्ट में, जिस कारण बर्ड इसको नहीं खाते। और ये इतनी गंदी क्यों है टेस्ट में, इसका टेस्ट इतना गंदा क्यों है? क्योंकि इसके बॉडी में एक स्पेसिफिक केमिकल प्रेजेंट है। वो स्पेसिफिक केमिकल कहाँ से आता है? जब ये अपनी लार्वल स्टेज में होती है, कैटरपिलर स्टेज में, वहां पर ये एक वीड को खाती है। जब ये उस वीड को खाती है तो इसके अंदर एक केमिकल एक्वायर हो जाता है, वो इसको बहुत गंदा कर देता है टेस्ट में, तो ये बर्ड इसको नहीं खाते और ये बच गए।
Okay, next is defence mechanism of plants. भाई एनिमल्स के लिए तो बचना बहुत ईजी है, यहाँ से आ रहा था प्रेडेटर, भाई साहब यहाँ से पतली गली से निकल गए। लेकिन प्लांट्स कैसे बचेंगे? तो प्लांट्स भाग तो सकते नहीं है। प्लांट्स ने अलग-अलग तरीके के डिफेंस मैकेनिज्म एक्वायर कर रखे हैं, जिसमें सबसे पहला और सबसे कॉमन है थॉर्न्स। सबसे कॉमन तरीका क्या है? थॉर्न्स। भैया अपने ऊपर कांटे उगा लो ताकि कोई भी प्रेडेटर उसको खा ना पाए। अच्छा, प्लांट के लिए उसका प्रेडेटर कौन होगा? प्लांट के लिए उसके प्रेडेटर होंगे हर्बीवोर्स, क्योंकि वो उसको खा जाते हैं, उसको खत्म कर देते हैं। उसके अलावा प्लांट के लिए उसके प्रेडेटर्स होंगे इंसेक्ट्स। क्यों? क्योंकि इंसेक्ट्स क्या करते हैं, उनकी बॉडी के ऊपर आते हैं और सैप को सक करके चले जाते हैं। तो प्लांट के लिए दो प्रेडेटर्स हो गए, हर्बीवोर्स हो गए, इंसेक्ट्स हो गए। एनसीईआरटी में एक टर्म दे रखी है which is phytophagous. Phytophagous word का क्या मतलब है? फाइटो यानी कि प्लांट्स, प्लांट्स को खाने वाले इंसेक्ट्स फाइटोफेगस इंसेक्ट्स। ये क्या करते हैं? प्लांट सैप को और प्लांट के दूसरे पार्ट्स को खा जाते हैं। तो मैंने क्या बताया, प्लांट में प्रेडेशन से बचने का सबसे कॉमन तरीका है थॉर्न्स, कांटे उगा लो। एक और बताती हूं मैं, ये, ये प्लांट दिख रहा है आपको, ये प्लांट आपने डेफिनेटली देखा होगा। क्या कोई मुझे इसका नाम बता सकता है? चलो देखते हैं किसी को पता है क्या इसका नाम? अ, बताओ बच्चे, नाम बताओ इसका। ठीक है, इसका नाम है केलोट्रोपिस। केलोट्रोपिस, केलोट्रोपिस हिंदी में हम इसको आंकड़ा कहते हैं। ये आपको रोड साइड दिख जाएगा, बहुत झाड़ियों में सबसे पहले यही उगता होगा जाके। लेकिन फिर भी कोई भी हर्बीवोर, गाय भैंस बकरी इसको खाते ही नहीं है। क्यों? क्योंकि क्या होता है, ये एक बहुत पॉइजनस कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स प्रोड्यूस करता है, एक कार्डियक पॉइजन प्रोड्यूस करता है। अगर कोई भी ऑर्गेनिज्म इसको खाएगा तो उसका कार्डियक अरेस्ट हो सकता है। आपको याद होगा इस आंकड़े में ऐसा होता है, आप इसकी पत्ती तोड़ोगे, इसकी डंडी तोड़ोगे तो वाइट वाइट कलर का मिल्क निकलता है। That milk is poisonous, be careful of that. Okay, तो हमने क्या देखा? डिफेंस मैकेनिज्म, एक हमने थॉर्न्स देखे, एक हमने स्पेशल तरीका देखा केलोट्रोपिस का। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज, हम क्या करते हैं, हम प्लांट से बहुत सारे केमिकल्स एक्वायर करते हैं जिसको हम कमर्शियल लेवल पे बेचते भी हैं। वो जो केमिकल्स हैं वो प्लांट ऐसे नहीं बना रहा था कि भैया इंसान आए और उसको बेचने लग जाए, वो प्लांट्स अपने डिफेंस मैकेनिज्म के लिए बना रहे थे।
वो क्या क्या है? निकोटीन। निकोटीन हमें पता है टोबैको में प्रेजेंट होता है, टोबैकोज में। कैफीन, कैफीन भैया लोगों की जिंदगी चलती है कैफीन से, चॉकलेट्स, कॉफी सब में। Quinine, strychnine, opium, opium poppy पढ़ा है हमने, ये क्या करता है? एक ड्रग प्रोड्यूस करता है। तो ये जितने भी केमिकल्स हैं, ये केमिकल्स प्लांट के डिफेंस मैकेनिज्म है, ताकि प्लांट अपने प्रेडेटर से बच सके। प्लांट क्या कर सके? अपने प्रेडेटर से बच सके। ओके स्टूडेंट्स, तो हमने क्या किया, हमने अभी तक एक इंटरेक्शन पढ़ लिया है और उस इंटरेक्शन का नाम क्या है? उस इंटरेक्शन का नाम था प्रेडेशन। ठीक है, नामिका केलोट्रोपिस बिल्कुल, डीयू केलोट्रोपिस सही बोला आपने। नामिका हाँ बिल्कुल, अबैंडन फील्ड्स में ग्रो कर जाता है। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पहला इंटरेक्शन हमने पढ़ लिया प्रेडेशन। अब हम दूसरे इंटरेक्शन पे आते हैं। दूसरा इंटरेक्शन है कंपटीशन। कंपटीशन क्या था? आपकी दूसरे ग्रुप से लड़ाई चल रही थी, झगड़े चल रहे थे, तो कंपटीशन क्या हो रहा है? एक नेगेटिव इंटरेक्शन जिसमें दोनों स्पीशीज का नुकसान ही नुकसान हो रहा है। तो अब अगेन ये बात आई कि यार जब नुकसान हो रहा है, जब किसी चीज का नुकसान है, तो हमारा एनवायरनमेंट उसको, हमारा नेचर, हम इवॉल्व क्यों नहीं कर रहे कि हम कंपटीशन खत्म कर दें? लेकिन नहीं, डार्विन ने एक स्टेटमेंट बोला था, ये डार्विन का स्टेटमेंट है और ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। उन्होंने क्या बोला कि कंपटीशन एक पोटेंट फोर्स है एवोल्यूशन में, ये इवॉल्व करने में हेल्प करता है। देखो कैसे, आपकी उस ग्रुप से लड़ाई चल रही है, अब हमें क्या करना है, हमें उसको हराना है। कोई भी फील्ड ले लो, आपको उसका एकेडमिक्स में हराना है तो आपको उससे ज्यादा पढ़ना पड़ेगा, आपको उसको को करिकुलर में हटाना है तो आपको ज्यादा डांस सीखना पड़ेगा, गाना, गिटार बजाना सब करना पड़ेगा। आपको स्पोर्ट्स में उनको हराना है, आपको स्पोर्ट्स सीखने पड़ेंगे। कुछ नहीं, आपको मारपीट करनी है, कुछ नहीं करना, आपको मारपीट करनी है तो भी आपको उससे ज्यादा स्ट्रांग होना पड़ेगा फिजिकली, आपको जिम करना पड़ेगा, आपको बॉडी बनानी पड़ेगी, प्रोटीन्स पीने पड़ेंगे, किस लिए? ताकि आप उसको हरा सको। तो हम क्या कर रहे हैं, हम सामने वाली स्पीशी को हराने के लिए हर कोशिश कर रहे हैं, हम खुद को इवॉल्व कर रहे हैं, हम खुद को इवॉल्व कर रहे हैं, हम खुद को बेटर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। यही तो एवोल्यूशन है कि हम बेटर बना रहे हैं, और बेटर बनाने के लिए कंपटीशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, तो अब जनरली कंपटीशन के बारे में क्या बोला जाता है? कंपटीशन के बारे में बोला जाता है कि दो लोग जो आसपास रह रहे हों, दो स्पीशीज जो आसपास रह रही हो, वो किसी एक सोर्स के लिए लड़ाई कर रहे हैं। ऑब्वियसली मैं यहाँ बैठी हूँ, कोई दूसरा कहीं बैठा है, वो वो कैसे कंपीट करेगा? या बहुत सारा खाना है हमारे पास, तो क्यों होगी खाने को लेके लड़ाई?
तो जनरली क्या बातें बोली जाती हैं कि ये क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज में होता है और तब होता है जब हमारे रिसोर्सेज लिमिटेड हैं। लेकिन ये जरूरी नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। अनरिलेटेड स्पीशीज भी कॉम्पीट कर सकती हैं। कैसे? आपको एक एग्जाम्पल देते हैं। साउथ अमेरिका में शैलो लेक्स हैं। शैलो लेक्स मतलब जिनकी बहुत ज्यादा डेप्थ नहीं है। वहां पर फिशेस रहती हैं, रेजिडेंट फिशेस, और वहां पर कुछ टाइम में, साल के एक स्पेसिफिक टाइम में फ्लेमिंगोज आते हैं। ठीक है, लेक घूमने आते हैं फ्लेमिंगोज। तो जब फ्लेमिंगोज वहां पे घूमने आते हैं तब फिशेस और फ्लेमिंगोज दोनों जू प्लैंक्टन्स के लिए कॉम्पीट करते हैं, खाने के लिए कॉम्पीट करते हैं। तो क्या फ्लेमिंगोज और रेजिडेंट फिशेस रिलेटेड स्पीशीज थे? नहीं थे ना, पर फिर भी ये कॉम्पीट कर रहे हैं। तो पहला स्टेटमेंट कि क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज में होता है, ये तो गलत हो गया। दूसरा स्टेटमेंट क्या था कि तब होगा जब रिसोर्सेज लिमिटेड होंगे, लेकिन नहीं, ये भी जरूरी नहीं है कि रिसोर्सेज लिमिटेड हो तभी ऐसा हो। इसका एग्जाम्पल, इसका एक एग्जाम्पल है which is interference competition. Interference competition का क्या मतलब है कि एक ऐसा कंपटीशन जिसमें दो स्पीशीज हैं, सपोज स्पीशी ए और स्पीशी बी, एबंडेंट फूड है, बहुत सारा खाना है, लेकिन फिर भी इस ए की प्रेजेंस में बी अपने फुल पोटेंशियल से खाना ही नहीं खा पा रही, वो ऐसे फिर डर के बैठी है, पूरा बुफे लगा हुआ है लेकिन बढ़िया खा रही थी, कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन जैसे ही ए आया डर के बैठ गया कोने में, नहीं खा रहा वो। तो ये होता है इंटरफेरेंस कंपटीशन, जिसमें फीडिंग एफिशिएंसी एक स्पीशी की डिक्रीज हो जाती है in the presence of another species, चाहे बहुत सारा खाना हो फिर भी। तो अब कंपटीशन की बेस्ट डेफिनेशन क्या हो गई? कंपटीशन की बेस्ट डेफिनेशन हो गई एक ऐसा प्रोसेस जिसमें किसी एक स्पीशी की फिटनेस किसी और स्पीशी की प्रेजेंस के कारण रिड्यूस हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। क्या हुआ? कंपटीशन एक ऐसा प्रोसेस हो गया जिसमें दो स्पीशीज थे, एक की फिटनेस कम हो गई दूसरे की प्रेजेंस में। और इस फिटनेस को हम मेजर कैसे करते हैं? इस फिटनेस को हम मेजर करते हैं आर से। आर क्या है? मैं पढ़ा चुकी हूं, मैं पर्सनली लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा है। आर हमारा रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल है। तो ऑब्वियसली अगर कंपटीशन हो रहा है और एक स्पीशी हार रही है तो उसका रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल कम हो जाएगा, वो सर्वाइवल पे ध्यान देगा कि रिप्रोडक्शन पे? ऑब्वियसली सर्वाइवल पे उसका रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल कम हो गया, वो कॉम्पिटिटिवली इंफीरियर स्पीशी हो गई।
ओके स्टूडेंट्स, अब देखो कंपटीशन में जो एनसीईआरटी है ना, एनसीईआरटी में क्या कर रखा है उन्होंने, एनसीईआरटी स्टेटमेंट्स को ना बीच बीच में बहुत सारे उसमें थ्योरीज दे रखी हैं, लेकिन बहुत कंफ्यूजिंग तरीके से दे रखी हैं। कोई बात नहीं, हमने उनको वन बाय वन करके पढ़ना है ताकि आराम से समझ में आए। उसमें सबसे पहला है गॉस कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। नाम से पता चल रहा है साइंटिस्ट का नाम भी गॉस होगा, जॉर्जी गॉस हमारे साइंटिस्ट का नाम था जिन्होंने ये प्रिंसिपल दिया। इन्होंने क्या बोला कि अगर दो स्पीशीज किसी एक रिसोर्स के लिए फाइट कर रही हैं तो एक स्पीशी दूसरी स्पीशी को एलिमिनेट कर देगी। एक्सक्लूजन मतलब एक्सक्लूड कर देगी, एलिमिनेट कर देगी। क्या कर देगी? एलिमिनेट कर देगी। दो स्पीशीज सेम रिसोर्स पे को एग्जिस्ट नहीं कर सकती। देखो मैं बताती हूँ इन्होंने क्या एक्सपेरिमेंट क्या किया था। देखो इन्होंने क्या किया, इन्होंने लिया पैरामीशियम, पैरामीशियम लिया और पैरामीशियम की इन्होंने दो स्पीशीज ली। एक इन्होंने लिया पैरामीशियम ओरिलिया और एक इन्होंने लिया पैरामीशियम कॉडेटम, और इन्होंने इनको ग्रो कराया। एक बार इन्होंने पैरामीशियम ओरिलिया को पेट्री डिश में अच्छे से ग्रो कराया, बढ़िया ग्रो कर गया, कोई दिक्कत नहीं हुई। ये लो। दूसरे में इन्होंने क्या किया, दूसरे में इन्होंने पैरामीशियम कॉडेटम को ग्रो कराया, वो भी अच्छे से ग्रो कर गया। फिर इन्होंने एक थर्ड कंडीशन ली, उसमें इन्होंने क्या किया, पैरामीशियम ओरिलिया और पैरामीशियम कॉडेटम दोनों को ग्रो कराया। ये लो, व्हाइट वाले हमारे पैरामीशियम ओरिलिया है और ग्रीन वाले हमारे पैरामीशियम कॉडेटम है। थोड़े टाइम बाद इन्होंने क्या नोटिस किया, थोड़े टाइम बाद इन्होंने ये नोटिस किया कि पैरामीशियम ओरिलिया तो बहुत सारा है, लेकिन पैरामीशियम ओरिलिया की प्रेजेंस में जो पैरामीशियम कॉडेटम था, कौन सा रंग था, हरा, पैरामीशियम कॉडेटम की क्वांटिटी हाईली रिड्यूस हो गई है, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल हो गई है। तब ये इस कंक्लूजन पे पहुंचे कि अगर सेम रिसोर्स है, लिमिटेड रिसोर्स है, यानी कि खाना लिमिटेड था ना यहाँ पे, तो they can not coexist. इसका एक और एग्जाम्पल मिला हमको, इसका एक और एग्जाम्पल मिला हमें एबिंगडन टॉर्टोइज। ये ना बच्चे गैलापेगोस आइलैंड में प्रेजेंट थे।
गैलापेगोस आइलैंड कहाँ पड़ा है अपन ने? डार्विन ने। डार्विन ने अपनी सारी रिसर्च गैलापेगोस में करी थी। तो वहां पर एबिंगडन टॉर्टोइज वहां के नेटिव टॉर्टोइज थे, जाइंट टॉर्टोइज कहते थे इनको, बहुत बड़े टॉर्टोइज होते थे। अब क्या हुआ, वहां पर इन्होंने इंट्रोड्यूस करा दिए गोट्स। कोई एक एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, इन्होंने वहां पे गोट्स इंट्रोड्यूस करा दिए। अब इमेजिन करो, गोट्स हैं, टॉर्टोइज हैं, ज्यादा खाना कौन खाएगा? गोट्स। फास्ट ग्रेजिंग कैपेसिटी किसकी होगी? गोट्स की। बेटर कंपीट, मतलब अब सुपीरियर, सुपीरियर कौन हो गया कंपटीशन में? गोट्स सुपीरियर हो गए। तो क्या पता चला विद इन अ डिकेड जो एबिंगडन टॉर्टोइज थे वो एक्सटिंक्ट हो गए, एक्सटिंक्ट हो गए, खत्म हो गए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमारा फूड लिमिटेड था। तो क्या हुआ, गोट्स ज्यादा खाना खाने लगे, एबिंगडन टॉर्टोइज को खाना कम मिला और बेचारे एक्सटिंक्ट हो गए। लेकिन, लेकिन अच्छा, ये क्या हुआ, ये प्रूफ हो गया हमारा गॉस एक्सक्लूजन प्रिंसिपल का। लेकिन इस रूल के साथ में ना एक सीन है, क्या है कि ये सिर्फ तभी सही होगा जब हमारे रिसोर्सेज लिमिटेड होंगे। अगर हमारे रिसोर्सेज लिमिटेड नहीं है तो ये प्रिंसिपल सही नहीं है। कैसे इमेजिन करो, अगर बहुत सारी ग्रास होती, अनलिमिटेड ग्रास होती तो क्या होता? अगर ग्रास अनलिमिटेड होती तो टॉर्टोइज को कभी कमी नहीं होती ग्रास की, वो खाता, वो अपनी ग्रोथ करता, ग्रास अपना, गोट्स अपना खाते। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर कमी है, यहाँ पर लिमिटेड रिसोर्स है, इसीलिए लड़ाई हुई और इसीलिए एक्सक्लूड हो गए कौन, हमारे बेचारे एबिंगडन टॉर्टोइज। ओके, एक और स्टेटमेंट, ये एनसीईआरटी स्टेटमेंट है, ये अभी थोड़ी देर में प्रूफ हो जाएगा। वो स्टेटमेंट क्या अभी बस ध्यान रख लो कि evidence for such competitive exclusion occurring in nature is not always conclusive. ये हमेशा कंक्लूसिव नहीं होते हैं, कैसे अभी हम देख लेंगे, ठीक है। दूसरा फिनोमेना, सबसे पहला फिनोमेना हमने पढ़ा गॉस एक्सक्लूजन प्रिंसिपल का। दूसरी चीज है कॉम्पिटिटिव रिलीज। कॉम्पिटिटिव रिलीज नाम से क्या पता चल रहा है, कंपटीशन से रिलीज मिल गया है, है ना। अब ये कैसे हुआ, इमेजिन करिए कि अपने पास में एक स्पीशी ए थी और एक स्पीशी बी थी। ए जो थी ये बहुत पावरफुल स्पीशी थी, बी बहुत कम थी, इतनी पावरफुल नहीं थी, इंफीरियर थी वो। तो ए की प्रेजेंस में तो बी डरे डरे रहेंगे। क्लास में एक ग्रुप है चार लोगों का, है चार लोगों का, लेकिन बहुत एकदम डॉनगिरी करते हैं, तो बाकी बच्चे उनसे डर के रहेंगे ना। अब इमेजिन करो वो बच्चे कुछ दिन के लिए नहीं आ रहे, तो बाकी सारे लोग क्या करेंगे, वो ग्रुपिंग करेंगे, वो अपना साइज इंक्रीज करने की कोशिश करेंगे जो वो इसकी प्रेजेंस में नहीं कर पा रहे थे।
सेम चीज होती है हमारे नेचर में भी। अगर दो स्पीशीज हैं, एक पावरफुल है, एक इंफीरियर है, तो इसकी प्रेजेंस में क्या ये अच्छे से ग्रो कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। लेकिन मैंने इसको हटा दिया, इसको रिमूव कर दिया, तो ये क्या करेगा? ये अपनी ग्रोथ काफी ज्यादा बढ़ा लेगा। क्यों? ताकि अगर वो आए भी तो भी ये एडिक्वेट साइज में प्रेजेंट हो। यही फंडा है कॉम्पिटिटिव रिलीज का। कॉम्पिटिटिव रिलीज क्या कहते हैं कि अगर एक से ज्यादा वन ऑफ टू स्पीशीज जो कम्पीट कर रहे हैं उसमें डिसअपियर हो जाए, वो गायब हो जाए, तो जो दूसरी स्पीशी बचेगी वो अपने रिसोर्सेज को ज़्यादा अच्छे से यूज़ करेगी, बेटर पोटेंशियल शो करेगी। जैसे मैंने आपको बताया कि अगर वो एक छोटे से एरिया में रेस्ट्रिक्टेड था, एक छोटे से एरिया में ही ग्रो कर पा रही थी हमारी स्पीशी बी, कब? जब ए था, लेकिन ए हटा दिया तो वो अपना एरिया बहुत ज़्यादा एक्सपैंड कर लेंगे। अगर वो एक स्मॉल एरिया में रेस्ट्रिक्टेड थे तो उस स्पीशी के जाने के बाद में वो ड्रामेटिकली अपनी रेंज को एक्सपैंड कर लेंगे। समझ में आया? इसका एक एक्सपेरिमेंट हमारे एनसीईआरटी में दे रखा है, which is Connell's elegant field experiment. Connell's elegant field experiment क्या करता है, इसी कॉम्पिटिटिव रिलीज के फंडे को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करता है। क्या हुआ, एक साइंटिस्ट थे कॉनल्स, नाम से पता चल रहा है, इन्होंने स्कॉटलैंड के रॉकी सी कोस्ट पे एक एक्सपेरिमेंट किया। उस सी कोस्ट पे क्या था, बार्निकल्स मिलते थे। उस सी कोस्ट पे हमको दो टाइप के बार्निकल्स मिलते थे। एक जो, एक का नाम था बेलानस, जो कि कॉम्पिटिटिवली सुपीरियर स्पीशी थे, ज्यादा पावरफुल थे, ज्यादा बड़े थे, और दूसरे बेचारे छोटे थे कैथेमेलस। तो एक हो गए बेलानस जो कि सुपीरियर बार्निकल्स थे, बेलानस, और दूसरे थे कैथेमेलस जो कि स्मॉलर थे। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने किया एक एक्सपेरिमेंट। उस एक्सपेरिमेंट को इन्होंने दो पार्ट्स में किया। नंबर वन, इन्होंने क्या किया, इन्होंने बेलानस और कैथेमेलस इन दोनों में से बेलानस को हटा दिया। रिमूव, पहले ऐसा करो हम कैथेमेलस को हटा देते हैं। चलो, इन्होंने रिमूव कर दिया कैथेमेलस को। कैथेमेलस को इन्होंने क्या किया, कैथेमेलस को इन्होंने रिमूव कर दिया। फिर इन्होंने बेलानस की जो सुपीरियर था उसकी ग्रोथ नोटिस करी। एकदम नॉर्मल सी ग्रोथ थी, उसमें कुछ डिफरेंस नहीं था, कम हो गई बढ़ गई नहीं, कुछ डिफरेंस नहीं था। फिर इन्होंने दूसरे पार्ट में क्या किया, इन्होंने दूसरे पार्ट में बेलानस को रिमूव कर दिया। इन्होंने रिमूव कर दिया किसको, बेलानस को।
तो इन्होंने क्या नोटिस किया, इन्होंने देखा कि कैथेमेलस ड्रास्टिकली ग्रो कर रहा है। अब देखो क्या हुआ पहले एक्सपेरिमेंट में, जब इन्होंने किसको हटाया, कौन सा कलर चूज करूं, ये लो, इन्होंने क्या किया, कैथेमेलस को हटाया, तो बेलानस ने नॉर्मल ग्रोथ करी। क्यों? क्योंकि कैथेमेलस, अ, क्योंकि बेलानस तो ऑलरेडी बहुत सुपीरियर था, राइट। तो कैथेमेलस की प्रेजेंस और एब्सेंस से उसे कोई फर्क नहीं पड़ा। वो क्लास में जो चार लोगों का ग्रुप था ना डॉन वाला, उनको कोई फर्क नहीं पड़ा था कि लोग कम हो रहे हैं ज्यादा हो रहे हैं, वो चार अपने में सेल्फ सफिशिएंट हैं। लेकिन जैसे ही उन बेलानस को हटाया तो कैथेमेलस एक्सट्रीम ग्रोथ शो करने लगा। क्या शो करने लगा? वो शो करने लगा competitive release, competitive release process को, फिनोमेना को उसने शो किया कि जब तक बेलानस वापस नहीं आ रहा तब तक ग्रो कर लो, इनॉर्मस ग्रोथ कर लो। तो मुझे बताओ कॉम्पिटिटिव रिलीज समझ में आया आप स्टूडेंट्स को? और कॉम्पिटिटिव रिलीज का जो एक्सपेरिमेंट है, कॉर्नेल्स एलिगेंट फील्ड एक्सपेरिमेंट, ये भी समझ में आया? अब नेक्स्ट फिनोमेना पे चले हम। ओके, नेक्स्ट फिनोमेना पढ़ने से पहले एक चीज और बताती हूँ मैं, ये अगेन एनसीईआरटी स्टेटमेंट है तो एज इट इज पढ़ेंगे। एनसीईआरटी के स्टेटमेंट्स बच्चा हम एज इट इज पढ़ेंगे क्योंकि सीधे सीधे आते हैं। इन्होंने क्या बोला है कि जनरली हर्बीवोर्स और प्लांट्स ज्यादा एडवर्सली अफेक्ट होते हैं कार्निवोर्स से। उसका रीजन क्या है? उसके रीजन है कि हर्बीवोर्स और प्लांट्स इनके पास में ऑप्शंस कम है। प्लांट्स को अगर कंपीट-, कंपटीशन हो रहा है, किसके लिए हो रहा होगा? सॉइल में से न्यूट्रिएंट ग्रास्प करने के लिए। क्या प्लांट के पास में कोई और ऑप्शन है? नहीं है, तो उसके पास में एक ऑप्शन की कमी है। हर्बीवोर्स घास ही तो खाएगा और तो कुछ और खा नहीं सकता, पर कार्निवोर्स के पास ऑप्शन ज्यादा हो जाते हैं। जैसे जैसे ट्रॉफिक लेवल में हम ऊपर जाते हैं हमारे पास में खाने के ऑप्शन ज़्यादा हो जाते हैं, तो हमारे पास में रिसोर्सेज की जो लिमिटनेस वाले फैक्टर था वो रिड्यूस हो गया। तो इसीलिए प्लांट्स और हर्बीवोर्स इनके पास लिमिटनेस थी, लिमिटेड थे ये, इसीलिए ज़्यादा अफेक्ट हुए कंपटीशन से। कार्निवोर्स के साथ क्या हुआ? कार्निवोर्स के साथ में कम था, लिमिट कम थी, उनके पास में एबंडेंस ज़्यादा थी रिसोर्सेज की, तो कम अफेक्ट हुए। ठीक है, अब हम नेक्स्ट प्रोसेस जो पढ़ने वाले हैं, नेक्स्ट फिनोमेना जो पढ़ने वाले हैं वो है रिसोर्स पार्शनिंग। देखो मैंने अभी क्या बताया था तुम लोगों को कि गॉस कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल सिर्फ तब सही होगा जब हमारे रिसोर्सेज लिमिटेड होंगे।
अदरवाइज वो सही नहीं होगा, राइट? ओके, रिसेंट स्टडीज भी यही बता रही है, वो इतने ग्रॉस आइडिया को सपोर्ट नहीं करते, वो ये नहीं कहते कि नहीं भैया मार काट के अलग ही कर दिया। इमेजिन करो ना, पहले क्या होता था, एक राजा ने दूसरे राजा कुछ कुछ बोल दिया, उसके राज्य को कुछ बोल दिया, भैया युद्ध छिड़ गया, आ गए यहाँ से यहाँ से लड़ाई कर रहे हैं, मारपीट कर रहे हैं, लोगों को मार के जा रहे हैं। अब नहीं होता। अब एक कंट्री ने दूसरे कंट्री को कुछ बोला तो वो बैठ के राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करते हैं, ऐसे डिस्कशंस करते हैं कि हाँ भैया क्या करें, बीच का कुछ सोल्यूशन निकाल लो यार, बात बना लो यार, ऐसे कुछ करते हैं, राइट? तो बेसिकली क्या हुआ, अब हमारे पास में एवोल्यूशन मैकेनिज्म आ रहा है जो एक्सक्लूजन की बात नहीं करता, वो कहता है कि भैया को एग्जिस्ट कर लेते हैं ना अपन, को एग्जिस्ट कर लेते हैं, साथ में रह लेते हैं ना, क्यों करनी है मारपीट, क्यों करना लड़ाई झगड़ा, साथ में रहते हैं। तो यही एक मैकेनिज्म है रिसोर्स पार्शनिंग। रिसोर्स पार्शनिंग क्या करता है, को एग्जिस्टेंस को प्रमोट करता है। ये क्या कह रहा है कि आपके पास में अगर लिमिटेड रिसोर्स है तो उस रिसोर्स को पार्ट्स में डिवाइड कर लो। रिसोर्स पार्शनिंग, रिसोर्स को पार्ट्स में डिवाइड कर लिया ताकि आप भी अच्छे से रहो, हम भी अच्छे से रहेंगे, प्यार से मिल बांट के रहेंगे, क्या दिक्कत है। ओके, तो इन्होंने क्या बोला है, रिसोर्सेस का डिवीजन कर लिया है ताकि कंपटीशन को हम अवॉइड कर सकें। जैसे खाने का तरीका पैटर्न चेंज कर दो, क्या खा रहे हो, कैसे खा रहे हो, इन सब चीजों को चेंज कर दो। इसका एक एग्जाम्पल है, एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल साइंटिस्ट ने दिया, मैक आर्थर ने। मैक आर्थर ने क्या किया, ये एक बर्ड पे स्टडी कर रहे थे। उस बर्ड का नाम क्या था, वाबलर नाम था उसका। वो बर्ड थी वाबलर। यहाँ पे क्या हुआ, वाबलर्स की फाइव स्पीशीज हुआ करती थी, फाइव स्पीशीज ऑफ वाबलर्स हुआ करते थे जो एक ही पेड़ पे रहते थे। तो उन्होंने क्या नोटिस किया कि इंस्टेड ऑफ कंपटीशन उन्होंने एक बीच का रास्ता निकाल लिया है। क्या, उन्होंने पूरे पेड़ को पांच पार्ट्स में डिवाइड कर दिया कि तुम यहाँ पे खाना, मैं यहाँ पे खाऊंगा, मैं यहाँ पे खाऊंगा। जैसे इसने बोला कि भैया मैं ये वाला पोर्शन खा लूंगी, इसने बोला कि ठीक है यार मुझे ये वाला पोर्शन दे दो, इसने बोला कि ठीक है मैं बीच का पोर्शन खा लूंगा, इसने कहा मैं ये वाला पोर्शन खा लूंगी। मतलब बेसिकली इन्होंने क्या किया, अपने ग्रेजिंग पैटर्न में, अपने खाने के तरीके में, अपने फोर गेजिंग पैटर्न में चेंजेस कर दिए और अब ये साथ में मिल बांट के रह रहे हैं। कैसे को एग्जिस्ट कर रहे हैं। इन्होंने क्या किया, इनके पास में जो भी रिसोर्स अवेलेबल था उस रिसोर्स की पार्शनिंग कर दी, उस रिसोर्स को पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। समझ में आया? ओके, नेक्स्ट चीज कि ये एक एवोल्यूशनरी अडेप्टेशन है। ऑब्वियसली मैंने तुम्हें कहा ना, पहले राजा लड़ा करते थे तब वो नहीं सुनते थे कि हाँ यार मिल बैठ के बात करो, नहीं, मारपीट करते थे, लड़ाई झगड़े करते थे, युद्ध करते थे। लेकिन अब, अब हमने सोचा है कि नहीं, हम वर्ल्ड वॉर्स नहीं करेंगे, हम यूनाइटेड नेशंस बनाएंगे, हम बैठ के सारे प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो रिसोर्स पार्शनिंग एक एवोल्यूशनरी अडेप्टेशन है, which is very good. Nature ने अडेप्ट करना सीखा है। ओके स्टूडेंट्स, तो आज हमने क्या किया है, आज हमने पढ़ा है Population Interaction को, कौन-कौन से टाइप के हमारे इंटरेक्शंस होते हैं, कौन-कौन से कैटेगरीज में हम उनको डिवाइड करते हैं। हमने देखा टोटल सात टाइप के हमारे इंटरेक्शंस हैं। फिर हमने एक एक इंटरेक्शन को अब ढंग से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमने किसको पढ़ लिया, हमने पढ़ लिया प्रेडेशन को। फिर हम क्या करेंगे, अब हमने फिर पढ़ लिया कंपटीशन को। कंपटीशन में जितनी थ्योरीज दे रखे थे, जितने जितने साइंटिस्ट ने जो जो बताया था, हमने वो सब पढ़ लिया। अब हम क्या करेंगे, ये था हमारा आज का लाइव सेशन। हम सेम सेशन फिर से करेंगे जिसमें हम बचे हुए जितने भी इंटरेक्शंस हैं उन सब इंटरेक्शंस को पढ़ेंगे। आपको ये लाइव सेशन जैसा भी लगा हो प्लीज कमेंट्स में लिखना, आपके जो भी डाउट्स हो आप कमेंट्स में लिखना, मैं खुद पर्सनली उनको सॉल्व करूंगी। Okay, have a good night, thank you.